जलेवी खाना सबको अच्छा लगता है और इसपेसलि अगर गुड की जलेवी हो तो जो डियपटीक पेसेंट है वो भी खा सकते हैं और इस ट्रिप और ट्रिक्स के साथ आज हम जलेवी बनाएंगे कि आपके जलेवी इतनी अच्छी बनेगी जैसा कि हमने बनाया है कोई खा कि नहीं बता पाएगा कि यह जलेवी आपने बनाया है आटे से और गुड से तो चलिए फिर देखते हैं कि जलेवी बनाने के लिए हमें किन-किन बातों का ध्यान रखना पड़ेगा कि हमारी जलेवी बिल्कुल कुरकुरी और क्रिस्पी बने हम जलेवी बनाते हैं किसी के जलेबी चिपकी चिपकी रहती है किसी में रस नहीं भरता है तो किन बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए कि जलेबी हमारे वैसे मार्केट वाली बने और especially जलेबी हम बनाएंगे गुर की तो यह जलेबी तो और ही tasty बनती है तो जलेबी बनाने के लिए बहुत कम चीजों के आउसकता होती है और सबसे ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है कि किस अनुपात में हमारा तेल हो और चासनी हो तो पूरा प्रोसेस हम आपको बताएंगे आप वीडियो को ध्यान से देखें तो सबसे पहले फ्रेंड्स हमने एक बड़ा बरतन लिया है और एक कटोरी आटा लिया है आटा वही लेना है जो घर में आप पूरी पराठा या रोटी बनाते हैं आटे को हमने दो बार चलनी से छान लिया था जिससे जो इसमें मोटा चोकर था वो निकल गया है आपको कोई भी आठा लेना है जो घर में जिसमें आप रोटी बनाते हैं कोई इसपेसल आठा नहीं लेना है तो एक कटोरी हमने आठा लिया है इस आठे कोगर हमने चमश से ना पा था तो लगभग 16 चमश था और इस्पून से ना पाक कप से ना पा था तो एक कप आटा था दो सो पचास ग्राम लगबग एक पाउ हमने आटा लिया है और आटा डाल देंगे और डालने के बाद फ्रेंट्स हमने लिया है इनो इनो नॉर्मल फ्लेवर का लेना है कोई आपको फ्लेवर वाला नहीं लेना है नॉर्मल फ्लेवर का एक पैकेट आपको इनो लेना है और एक ही कटोर्य हमने आठा लिया है और एक पाउ लगभगी आठा है और ये एक पाउच पूरा इनो इसमे डालेंगे सूखे आटे में ही डालना है इस बात का ध्यान रखना है और वीडियो फ्रेंड्स आप ध्यान से देखें फिर आप रेस्पी बनाते हैं तो आपके रेस्पी नहीं बन पाती तो आप बताते हैं कि हमारी नहीं बनी तो वीडियो को ध्यान से देखें और ध्यान से सुनें इनो डाला था, अब उसमें हमने डाला है दो चमच देसी घी, देसी घी डालेंगे, तो इसका टेश्ड बहुत अच्छा आएगा, तो यह देखी इस तरीचे से हमने देसी घी डाला है और इनो पहले से डाला था और फ्रेंड्स जिस कटोरी में हमने आटा लिया था उसी कटोरी में एक कटोरी हम पानी लेंगे अब पानी कितना डालना है ये बात भी धियान रखना है जो हमारा बेटर होगा वो किस तरीके का होगा इन सब बातों को अगर हम ध्यान में दे कर बनाएंगे तो हमारी जले भी बहुत अच्छी बनेगे यह देखिए इस तरीके से सूखे में ही पहले इनो जो हमने डाला था उसे मिला देंगे और घी डाला था उसे थोड़ा सा मिला देंगे और अब इसमें हम पानी डालेंगे पानी एक साथ नहीं डालना है थोड़ा थोड़ा पानी डालना है मिलाना है जितना ही अच्छा आप बेटर बनाएंगे उतना अच्छा हमारी जो जलेवी है वो बन के तयार होगे और जलेवी तो हमारा राष्टी मिठाई है और ये खाना सब को पसंद आता है और वैसे हमने इसके पहले भी जलेवी बनाई थी वो हमने चीनी की बनाई थी तो आप अगर देखना चाहते हैं तो उसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे उसके बनाने का तरीका हमने पैकेट से बनाया था वो भी आप देख सकते हैं ये देखी इस तरीके से डालेंगे और डाल कि इसको मिलाएंगे आप हाथ से भी मिला सकते हैं इस तरह से इससे मिला रहे हैं आप हाथों से भी मिला सकते हैं ऐसा कुछ नहीं की मिलाने के लिए हमें सारे ओजा रही चाहिए क्योंकि भगवान ने हमें दस उंगलिया दे रखी तो आप हाथों से खुफ फेंट सकते हैं हम हमें ऐसा बनाते हैं तो हम हमें ये अंदाजा हो जाता है कि किस तरीके से बनेगा लेकिन अगर आप हास से चाहे तो हास से भी मिला सकते हैं थोड़ा सा पानी अभी मारा बचा है पानी अभी नहीं डालना है और इसको खूब फेटना है ध्यान रखना है कि एक ही राउन में फेटना है, इसको इस round में नहीं फेटना है, जिस round में आप फेट रहे हैं, विल्कुल उसी round में इसको लगातार clockwise फेटना है, anti-clockwise आपको इसे नहीं घुमाना है, जितना आप फेट सके, लगभग घड़ी के टाइम से आप 15-20 मिनुट तक लगातार इसको फेट ये, जब आप इसे फेटेंगे, तो आपका आटा अपने आप हलका हो जाएगा, और जो हमने इनो डाला था, उस वज़े से पहले थोड़ा से ये खुब फूलेगा, फूलने के बाद फेटते फेटते थोड़ा से ये डाउन हो जाएगा, देखे, पानी हमने नहीं डाला है, और कितना बनके तयार है, तो चम्मच से आप देख सकते हैं, और इसकी एक ट्रिक भी है, इस तरह से चम्मच को उल्टा करके उसमें आप लगा लीजे, और जब आप इसको गिराएंगे, तब भी चम्मच हमारा पूरी तरीके से साफ नहीं होगा, ये देखे, लगा हुआ है ना, इस साइड और उस साइड का बेटर आपस में मिल नहीं रहा है, मतलब कि हमारा बेटर जो है, ये जो अनुपात है पानी का वो भी परफेक्ट है, और फेटा भी खुब अच्छी तरीके से है, ये देखे, इस तरीके से आप चम्मच से ट्राई कर सकते हैं, अगर आपको उस तर फेटेंगे, हमारी बेटी बैठी है, आप जानते ही है, फ्रेंट की कितना मुश्किल से वीडियो बना पाते हैं, और वही चीजे हम आपके साथ सेर करते हैं, जो घर में हम बिलकुल पर्फेक्ट बना लेते हैं, और अपने कोसिस करते हैं, कि जो रेस्पी आपको दें, उस कटोरी से आपने आठा लिया है, उसी कटोरी से हमने पाने लिया था, और इस तरह से मिलाते मिलाते इतना थुड़ा सा पानी बच गया है, और बेटर भी हमारे तयार हो गया है, और अब बेटर को हम लगबग 5-7 मिनट तक इसको ढखके रखेंगे, बहुत ज़्यादा देर के लिए नहीं रखना है मुस्किल से 5-7 मिनट तक तब तक हम इसके लिए चासनी तयार कर लेंगे तो यह इसको हमने ढखके रख दिया थोड़ा सा रेश्ट के लिए अब देखते हैं मैं चासनी बनाने के लिए किन किन चीज़ों क्या सकता होगी तो इसके लिए फ्रेंट्स ह एक ज़्यादा पीला हो जाता है एक कम पकाया गया है क्योंकि यह तो गन्नी के पेंड से बनाया जाता है तो यह देखी इस तरीके से गुड़ को हम ले लिये हैं दो कटोरी हमने गुड़ लिया है क्योंकि जब भी जलेवी बनाया है चासनी परफेक्ट होनी चाहिए चासन पास और एक कटोरी उसी कटोरी से हमने पानी डाला है बस आपको नाप का अंदाजा रखेंगे तो आप कई जले भी बहुत अच्छी बनेगी यह देखिए पानी डालेंगे और डाल के हमने गयर जला दिया है थोड़ा सा गुड को मेल्ट होने देंगे देखिए गुड हमारा थोड़ा सा मेल्ट हो गया है गुड में डंडिया होती है कहीं कहीं कंकर होते हैं तो इस तरीके से थोड़ा सा हम च्छन्ने से इसको हम च्छान देंगे जिससे इसमें जो गंदगी है वो साफ हो जाए आप गुड को पहले नाप के भी रख दें भी गो के तो उससे भी बने से बनता है अब चासनी हमारी बिल्कुल तयार हो गई है च्छन के तयार हो चुकिए भी बनी नहीं है अब इसमें थोड़ा सा हम अच्छा कलर देने के लिए थोड़ा सा बहुत कम जैसा आप देख रहे हैं उन्हें चाकू के नोक से फूट कलर डाला है और डाल के इसको ह इसमें उबाल रहे है अब चासनी आपको ध्यान देरा है कि च सनी कासे होना बहूत कम जैसा कि आप हमारे हाथ हो में देख क्या है कि बिल्कुल चासनी onमगलते हो बस तार को तूर जाना है, चिप चिप होनी चाहिए, ये आप ध्यान रखें कि चासनी बिल्कुल पर्फेक्ट बनेगी, अगर आपकी चासनी अच्छी नहीं रहेगी, पतली रहेगी, तो भी हमारी जलेवियां अच्छी नहीं बनेगी, इस बात का आप जरूर ध्यान रखें जैसा हम हाथों में आपको दिखा रहें, बार-बार आप ध्यान रखें, नहीं तो आपकी चासनी अच्छी नहीं रहेगी, तो आपकी जले भी अच्छी नहीं बनेगी और दो मिनट के लिए फेट देंगे अब अच्छा फोल चुका है ये बेटर बहुत बढ़िया बनके तयार हुआ है आप ये सारी चीजे आप ध्यान रखें वीडियो को बिल्कुल अब हमने एक लिया है जो सॉस की बॉटल आती है आप इस बॉटल से बना सकते हैं जो पॉलि बना सकते हैं इसके पहले जो हमने जलेवी बनायी थी हमने बॉटल से नहीं बनायी थी हमने पॉलिधीन से बनाई थी बहुत अच्छी बहां सकते हैं ऑधर देख लिए इसमें बहर लिया है और भरने आपके बाद अब देखते हैं हमारा तेल तेल का अनुपाद भी बहुत परफेक्ट होना चाहिए अगर तेल हमारा थोड़ा सा कम है यह आ गई मेरी बड़ी बेटी डाइग्राम बना के यह बता रही है कि यह केसो के काका हैं और यह केसो हैं दोनों हाथ में केसो काका लाठी केके चल रहे हैं और उन्होंने केसो का हाथ पकड़े हैं अब देखे तेल हमारा गरम हो गया है और बहुत अच्छा तेल हमारा गरम अभी कम थोड़ा सा हमें ऐसा लग रहा है कि नहीं हुआ है लेकिन फिर भी थोड़ा सा हम ट्राइ कर लेते हैं वैसे तो जलेबियां अप के नीचे चीपक जाए तो आपकी जलेभी परफेक्ट नहीं बनेगे डालती यह फूल के उपर आने आप डालते हैं वह उपर आ जानी चाहिए पहला रांड तो पहला रांड आ जाए दूसरा डाले दूसरा आ जाए जितनी जल्दी हो सकते हमने सबसे पहले चार ठूड़ा सा बना लिया है अकार आप अपने हिसाब से हो सकता है आप इतना अच्छा ना बनापाएं शकता है और अच्छा बना पाएं तो उस बात का ध्यान रखे तो जलेविया हमारे अच्छी हो गई है यह बिलकुल कोल्डन और को इसे हम निकालेंगे और निकाल के डालेंगे चैस्नी में अहरा आत्यारे जलेबिया बिल्कुल लूज हो जाएंगी डालना है और डाल के इधर जब तक हम डालेंगे तब तक वो अच्छा रस्पी लेंगी और फिर उसे निकाल देना है छोड़ना नहीं उसको चास नहीं बहुत ज्यादा रस्पी लेंगी अब देखिए अब इस कंडिशन में तेल ब परफेक्ट ट्रिक है उसमें आपकी चासनी साथ साथ अनुपात और तेल का अनुपात जो होता है बहुत ही जरूरी होता है अगर ये सब चीजें आप ध्यान रखें नहीं बनाएंगे तो आपकी जलेबिया अच्छी नहीं बनेंगे और जो हमने ये सौस के बॉटल लिया उसका धक्कन हमने बिल्कुल टाइट कर रखा है क्योंकि टाइट रखें कहीं आप दबाएं तो वह कहीं तेल में न गिर जाए इस बात का जरूर ध्यान रखें तो देखें जलेबियां कितनी बढ़ियां इधर निकल रही है और उधर बन रही हैं तो जैसा आप ज्यादा कुरकुरी खाना चाहते हैं तो थोड़ा सा पतला रखें और थोड़ा सा इसको और गोल्डन ब्राउन कर दें और थोड़ा सा अगर आप गोल्डन ब्राउन कम खाना चाहते हैं तो थोड़ा सा पहले ही निकालें तो इस तरीके से देखें निकालते जाएंगे और थोड़ा तो अब बिल्कुल पर्फेक्ट जलेवी हमारी बन रही है, तो फ्रेंट्स आप भी इस तरीके से अपने घर में जलेवी बना सकते हैं, बहुत सरल तरीके से, और फ्रेंट्स वैसे भी हम अपने चैनल पर जो चीज़ें आपको दिखाते हैं, कोशिस करते हैं, कि उसको घर में हम दो बार, चार बार पहले ट्राइ करते हैं, और ये सब चीज़ें तो पहले घर में बनती थी, आज भी बनती हैं, आज हमने सिस्टम बदल दिया है, पहले हम कपड़े से बनाते थे अब हम बॉटल से बनाते हैं, पॉलिथीन से बनाते हैं, सरल तरीके से जटपट, कोई बहुत ज्यादा चीजों क्या सकता नहीं होती जलेवी बनाने में, थोड़ा सा धैरी के साथ घर में अगर आप मन से बना सकते हैं, रिफाइन ओइल से हम बना रहें, आप सरसो के तेल से भी बना सकते हैं, aos जो भी आप बना सकें, तो ये देखी, इस तरीके से जलेबी हम ने बनाया और सबसे ज़्यादा इसमें ध्यान देने वाली बात है, आपका अनुपात, आप ध्यान रखें, पृर वही एक friends जलेवी बन रही है जैसा कि देख के ही मुँँ में पानी आ रहा है तो जलेवियां तो बहुत अच्छी बनी है तो आप जलेवी के लिए एक लाइक जरूर करें और यह तो हमारा राश्टी यह मिठाई भी है जलेवी और जलेवी खाना किसे नहीं पसंद है और इसपेसलि अगर गुड की बनी हों जैसा कि आप देख रहे हूं और जब आप इसको बनाएंगी इसी तरीके से जैसा हमने बताया है तो आपकी जलेवी बहुत अच्छी बनेगे तो हम friends आपको ऐसी चोटी चोटी चीज़े बनाना बताते हैं जो पहले हमारे घर में बनती थी आज भी और पूरी जलेवी हमने बना के तयार कर लिया है तो अगर हमारी रेस्पी आपको अच्छी लगती है हमारे बताय हुए टिपस आपको अच्छी लगती है तो चैनल को सबस्क्राइब करें और कमेंट करके जरूर बताएं कि हमारी जलेवी बनाना आपको कैसा लगा और next recipe हम आपके लिए क्या दें और क्या चीजें आपको नहीं अच्छी लगी क्या नहीं समझ में आया आप हम उसे कमेंट करके पूंच सकते हैं तो जलेवी बन गई है और दही के साथ जलेवी बहुत टेस्टी लगती है तो बने रहे हैं देखते रहे हैं मिलते हैं नेक्स टाइम किसी नए रेस्पी के साथ हमारा चैनल अंद तक देखने के लिए आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद